टेंथ क्लास के सभी स्टूडेंट्स, अगर आप इस साल टेंथ का बोर्ड का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, चाहे आप किसी भी बोर्ड से हो, ये जो टॉपिक है बहुपद वाला, पॉलिनोमियल्स वाला, आपका पीछा नहीं छोड़ने वाला। और अगर आपको इस साल बोर्ड की परीक्षा में चार नंबर अगर आपको पक्के करने हैं तो आज के इस वीडियो को अंत तक देखना है। एक भी पार्ट मिस नहीं करना है, बिल्कुल स्किप नहीं करना है, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुपद है और एल्गोरिथम मेथड से हमें एक दूसरा बहुपद फाइंड करना है इसमें, और तो हम इसको कैसे ज्ञात करेंगे, एक पूरा प्रोसेस अगर आप समझना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें। हम स्टार्ट करते हैं दसवीं क्लास की जो एक्सरसाइज 2.3 है उसका चौथा क्वेश्चन। ये क्वेश्चन मैंने अलग से लिया है क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। क्वेश्चन कह रहा, यदि बहुपद x cube minus three x square plus x plus two को एक बहुपद जी एक्स से भाग देने पर भागफल और शेषफल क्रमशः एक्स माइनस टू और minus two x plus four है, तो जी एक्स ज्ञात कीजिए। कैसे ज्ञात करेंगे? सीधी सीधी बात, हमें यूक्लिड्स विभाजन एल्गोरिथम वाला फॉर्मूला पता होना चाहिए। हम लिख लेते हैं यूक्लिड का विभाजन एल्गोरिथम फॉर्मूला क्या है। जो भाज्य है ना हमारे पास में, तो वो क्या हो जाएगा, p x equal to g x into q x plus r x. ये हमारे यूक्लिड्स विभाजन एल्गोरिथम नियम है, मतलब भाज्य बराबर भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल। चलो मैं लिख देता हूं यहाँ पे, भाज्य बराबर भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल। अब यहाँ बहुपद जो दे रखा आपके पास में एक्स क्यूब, तो हम इस बहुपद को लिख लेते हैं x cube minus three x square plus x plus two equal to g x से भाग देने के लिए कह रहा है, तो ये g x as it is रहने दो। क्यू एक्स आपके क्या है, भागफल, तो भागफल कितना बता रहा है ये एक्स माइनस टू, फिर प्लस शेषफल कितना है आर एक्स आपके minus two x plus four. ये हमारे एक इक्वेशन मिल गया, एक समीकरण मिल गया है। अब हम इसमें क्या करें, जी एक्स निकालना है, तो जी एक्स के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें करना पड़ेगा x cube minus three x square plus x plus two, और ये जो टर्म है यू के यू इधर आकर के जुड़ जाएगी, two x minus four equal to g x into x minus two.
पक्षांतर कर दिया हमने इसको इधर। अब जी एक्स निकालना है, पहले तो आप इसको सिंप्लीफाई कर लें, क्योंकि ये हो रहा है सिंप्लीफाई, ये हो रहा है x cube minus three x square और एक्स और टू एक्स कितना हो जाएगा थ्री एक्स, और दो में से चार गए माइनस दो, और इधर हमें निकालना है जी एक्स, तो ये एक्स माइनस टू कहाँ जाएगी, वो टर्म चली जाएगी इसके अपॉन में। ये आपके जी एक्स आ गया। अभी आया नहीं है, अभी तो एक बड़ा काम करना है। क्या काम करना है, हमें एक्स माइनस टू का इस ऊपर वाले में भाग लगाना है। एक्स माइनस टू का x cube minus three x square plus three x minus two में भाग लगाना। अब हम भाग लगाते हैं इसके अंदर एक्स माइनस टू का, तो लिख लीजिए इस टर्म को as it is, x cube minus three x square plus three x minus two, और इसमें भाग किसका लगाना है, एक्स माइनस टू का। एक्स माइनस टू का इसमें भाग लगाने के लिए पहला काम क्या करते हैं, एक्स का भाग एक्स क्यूब में लगाते हैं। हमारी जो फर्स्ट स्टेप है वो क्या है, एक्स क्यूब अपॉन एक्स, तो कितनी बार जाएगा, ये जाएगा एक्स स्क्वायर बार। ये एक्स स्क्वायर आप यहाँ उतार लें। अब इस एक्स स्क्वायर का आप इस एक्स से गुणा करें तो ये आपके एक्स क्यूब, फिर एक्स स्क्वायर का माइनस टू से करें तो ये माइनस टू एक्स स्क्वायर। अब आपको साइन चेंज कर देना है, ये कैंसल, माइनस तीन में से माइनस दो, ठीक है, प्लस दो, तो ये माइनस का एक्स स्क्वायर। अगली टर्म उतार ले भले आप साथ में भी उतारे तो है इसे। फिर एक्स का भाग इस माइनस एक्स स्क्वायर में लगाना, सेकंड काम ये, तो ये minus x square upon x कितनी बार गया, माइनस एक्स बार, तो ये माइनस एक्स यहाँ उतार लें आप। इस माइनस एक्स को इससे गुणा करें, क्या बनेगा, माइनस एक्स स्क्वायर, और माइनस एक्स को माइनस टू से करें तो ये प्लस का टू एक्स बन जाएगा। साइन चेंज करें, वही प्रोसेस, ये कैंसल, तीन में से दो गया, एक एक्स बचा। अगला पद उतार लो आप, माइनस का टू, अब एक्स का भाग एक्स में लगाया, कितनी बार गया, प्लस का एक बार, देख लो ना भले ये आप करके देख लें भले ही, एक्स में एक्स का भाग एक बार, इस एक्स का इस एक्स में, ठीक है, तो ये प्लस वन कर लिया, इस प्लस वन का इन दोनों से मल्टीप्लाई करो, ऐसे एक का एक्स से करो तो ये एक्स, और एक का माइनस दो से करो तो ये माइनस दो, चिन्ह बदले क्योंकि ये यहाँ प्लस था, कुछ नहीं होता तो वहाँ प्लस मानते हैं, इसलिए यहाँ माइनस कर दिया, और ये माइनस तो ये प्लस, ये पूरा कैंसल, ये आपके शेषफल जीरो। यूक्लिड विभाजन प्रमेय का है ना, उसमें आर का मान जीरो आ गया, हमारा भाग पूरा हो गया, हमारा काम ही खत्म हो गया। बस जो इसने पूछा था कि जी एक्स ज्ञात कीजिए, तो अतः देयरफॉर G x equal to x square minus x plus one, ये आंसर हो जाएँगे। आपके चार नंबर का काम हो गया है, आप इससे आराम से चार नंबर पूरे ले सकते हैं। बहुत ही हल्का काम है, आप देख लो। अगर आपको इसी तरह के और भी लेक्चर चाहिए, इसी तरह के, के और वीडियो चाहिए, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें कि आपको ये जो वीडियो अच्छा लगा है, और इसमें ये ज़रूर लिखें कि इसमें से कौन से टर्म या कौन सा पार्ट बहुत अच्छा लगा आपको पूरे क्वेश्चन में, क्योंकि हर क्वेश्चन के लिए जो अलग-अलग पार्ट होते हैं और उन पार्ट्स के अंदर वो पूरा होता है। तो जहां आपको अच्छा लगा हो उस बात को आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, ताकि मुझे पता चले कि कौन-कौन इस वीडियो का पूरा प्रॉफिट ले रहा है। और अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आई तो भी आप कमेंट बॉक्स में लिखें, ताकि मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकूं। हम ऐसे ही और वीडियो लेकर के अगली बार फिर से मिलते हैं।